कि यह हमारी MPGS के सीरीज का एक एक लैक्चर है इसके पहले हम मद्ध्य बिदेश का जनरल इंट्रोडक्शन देख चोके हैं उसके बाद मद्ध्य बिदेश का जो पॉलिटिकल जो चीज है कई सारी तो मद्ध्य बिदेश के पॉलिटि देख चुके हैं और उसके अलावा और भी कई सारे दो तिन टॉफिक जो हम अल्रेट कोवर कर चुके हैं इस लेक्शर में बात करेंगे education in मद्ध्य बिदेश में शिक्षा के बारे में तो किसी भी देश में या किसी भी राज्य में जो शिक्षा होती है education होती है education स जब reorganization पढ़ाया था तो आजादी के पहले before independence जो है मध्यबरेश दो टुकड़ों में divided था एक जो था आपका central प्रोविंसें बरार था जो अंग्रेजों के अधीन डिरेक्ली अंग्रेजों के अधीन था और एक केटिगरी के अंदर बात में उसको शामिल किया गया फिर उसके लावा आपका गौलियर है या इंदौर है धार देवास ये कई सारी प्रिंसली स्टेट थे तो यहां पर शिक्षा का बहुत विकास नहीं हुआ विकास हुआ लेकिन जिस लेवल पर होना चाहिए था जितना बिटिश प्रविंस के अंदर या बिटिश प्रांतों में हो रहा था उतना रियासती राज्यों के अंदर शिक्षा का विकास नहीं हुआ तो प्रदेश में जो भी शिक्षा का विकास हुआ है उस exam के लिए काफी important है ठीक है उसके पहले हम बात करते हैं कि जैसे आपको पता है कि आन अकेडमी का जो prize है वो prize rise होने वाला है को समय बाद जो कीमत है वो कीमत बढ़ने वाली है और ये कीमते जो है वो मंडे से यहां पर आपको लागू हो जाएगी ठीक है तो अगर आपने अभी तक plus subscription नहीं लिया है तो अभी आप जाओ और अभी जाके plus subscription लो इस दो साल का जो prize है अभी 8400 है जो बढ़के 12800 रुपे हो जाएगा एक साल का जो है 7000 रुपीज से बढ़के it raised to 8800 वो नया वाला में डालना भूल गया जो जो है वो तक्रीबाद 1900 रुपे का हो गया है अगले अपडेट टाल दूँगा तो यह prices का फिर राईज हो रहे हैं यहां पर अब आपको क्या करना है आपको सिर्फ यह subscription अभी जाके लेना है अगर आप दिखो अभी क्या है कि exam आने वाले समय में टाइम लगेगा कि फरवरी मार्च तक शाहत फ्री का exam आपका होगा फिर आप मेंस लिखोगे अभी 19 का मेंस होगा फिर 20 का मेंस लिखोगे तो अगले साल के आखरी तक आप जाओगे तो लगब लगब आपको चीज़ें आपको हो जाएगी अगर आपने तयारी अभी शुरू की है या पिछले 4-5 महिने में शुरू की है तो 2 साल का सब्सक्रिप्शन is much better for you क्योंकि आपको 2 साल में थोड़ा बट पैसा extra मिला है कि आपको 2 साल का सब्सक्रिप्शन वहाँ पर आपको मिल रहा है हमेशा कॉल आता है आप लोगों का मैसेज आता है क्लास में आप लोग पूछते हों कि सर कैसे त्यारी अभी शुरू करें तो सबसे इंप्सक्रिप्शन अभी MPPSC मेंस पेपर वन का कोर्स है तो पेपर वन के इंदर जोग्रफी का कोर्स स्टार्ट होने वाला है ठीक है इस इसके अंदर आपका पूरा पॉरा पॉलिटी वाला पार्ट सोचिलोजी देन पबैड और जित्ते भी MP वाले टॉपिक है वो सभी टॉपिक्स के अंदर महाँ पर एकॉनमी वगरा सब को जिसके अंदर यहां पर आपको कवर करूंगा तो यह पूरा कोर्स जो है वह 100 लेक् दस तारीक से यहां पर आपका शूरू हो रहा है उसके अंदर आप देखोगे तो डिटेल कोर्स अंदर हिस्ट्री है अभी हम मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रहे है अब एकॉनमिक इंपक्ट ऑफ बिटेश इंडिया उसके बाद हर क्लास में मैं आपको आंसर राइटिंग के आता है ठीक है यह टॉपिक वाई देता हूं तो तीन-चार क्लास में एक बार फिर मैं उसके ओपर उनको डिसक्रशन करके उन कॉपी उसको महां पर आपको चेक करते था हूं यह कई सारे कोर्से हैं जो अल्ड़ी मैं ले चुका हूं कंप्लीट हो चुके हैं कई सारे अच् पांसो साट रुपे हो जाए क्योंकि आपने मेरा कोड यूज किया है पवल लाइव उसके बाद जब आप लेक्चर देखते हैं या रिकॉर्ड़ेट लेक्चर आप देखते हैं तो वहां पर आपको कुछ क्रेडिट पॉइंट्स में तो आपने अप्लाई किये तो आपको lesson जो है वह को जो है उसके बाद दो साल का अगर अप्लाई करेंगे प्योर पॉरा डिसकांट लेने के तो दो दिन आपके बास में Saturday और Sunday आप अभी जाके purchase करो Power Live जो code है उसको बिल्कुल भी use करना मत भूलेगा अभी जाओ और अभी जाके purchase करो चलिए अब हम बात करते हैं हमारे topic के शिक्षा के तो किसी भी देश में या कहीं पर भी दो तरे के शिक्षा के स्तर होते हैं एक होता है school education और दूसरा होता है आपका college education higher education उच्छे शिक्षा और दूसरा होता है school education ठीक है school education as you know कि 12 तक यहां पर आपको हुगा और sorry college education जो है फिर आपके बाद जो भी आपका degree आपको लेना है BA, BA, COM, BE जो भी आपको higher education करना है वो higher education 2011 का census बोलता है कि मद्देबिरेश में जो literacy rate है 70.6% है और जिसमें male literacy है 80.5% जबकि आपकी जो female literacy है वो है आपका 60% total मद्देबिरेश के अंदर आप देखोगे 4,38,00,00,00 जो है वो आपके शिक्षित हैं जिसके अंदर से 1,79,00,00,00 women है और उसके इलावा तकरिबन 2,58,00,00 जो है आपके male है तो यह मद्देबिरेश में total आपके जन्संग्यागे कुछ figures है कई बार आपको answer writing में या वैसे भी आपको इस factors figures यहाँ पर याद होना चाहिए ठीक है अब higher education department की बात करें तो मद्यविरेश सरकार में अलग से department है जिसको उच्छे शिक्षा विभाग बोला जाता है जित्ती भी universities हैं जित्ते भी विश्विध्यालें हैं जित्ती universities है सब उसी के अंद्रगत महाँ पर आपको आती है तो जित्ती भी universities मद्यविरेश में है तो उनके जो head होते हैं जिसको बोलते हैं चांसलर तो governor of the मद्यविरेश मद्यविरेश के जो राज्यपाल होंगे वो उसके वाइस इसके चांसलर होंगे और जो governor है वही बाकी आपके जो वाइस चांसलर हैं उनका अपोइन्मेंट यहाँ पर किया जाएगा तो राज्य सरकार की अनुशंशा पर governor जो है वो बाकी universities के जो उनके अध आपके technical institute है जहाँ पर तक्रिबन 120,000 जो बच्चे है वो यहाँ पर आपको पढ़ने जिसमें engineering, mca वगरा वगरा करके अलग-अलग colleges है यह आपके 609 जो data है वो सिर्फ technical institute है यह तकनीके संस्थान होगा है यहाँ पर आपका दिया गया है तो यह data तो ठीक है अब हम बात करत है कौन-कौन से institutions है अलग-अलग संस्थान आपके बने हुए है तो दो तेरे की चीज़े होती है एक होता है जहाँ पर आप professional education लेते हैं जैसे आपका B.E.A. MBA है जो मेरा भी list बताई तो B.E.M.C.A. MBA वगरा डिफार्मा बीफार्मा डिप्लोमा यह इनको technical institute या professional institute बोला जा है उसके लावाद दूसरी universities होती है जो सिब आपको formal education देती formal education मतलब B.E.B.C. या BA fine art या इस प्रकार की education देती उसको formal university या फिर आपके एक आधारबुद विश्विद्याला यहां पर आपको बोला जाता तो यह जो आधारबुद विश्विद्याला है वो मद्यविरिश म युनिविशिटी वहाँ पर किया गया तो जो बरकुतुला थे वो वन अप दो फेमस freedom fighter हुआ करते थे जिनों अब आनिसान में जाके भारत की जो सरकार है एक निर्वासित सरकार या एक provisional government भारत के लिए establish की with the help of राजा महेंदर सिंग और उनके साथ में बिलके तो वो उ जिवाजी राव सिंद्या थे ग्वालेर के जो राजा हुआ करते थे उनके नाम से इसकी स्थापना की गई तीसी युनिवर्सिटी बनती है डिए वी इंदौर देवी अहिलिया विश्विध्याल है 1964 में इसका establishment होता है और पहले इसको इंदौर युनिवर्सिटी के नाम स किया गया यह एकलौती ऐसी उनिवर्सिटी मद्विदेश में जिसको NAC certification जो NAC A plus का certification यहाँ पर आपको मिला है तो पिछले साल भी इसको NAC A plus मिला था और इस साल भी NAC A plus यहाँ पर मिला है एक institute ऐसा और है जिसको NAC A plus मिला है उसके बारे में आगे बताऊंगा उसके बाद दरानी दुर्गाव वती उनिवर्सिटी है जबलपूर में 56 के अंदर establishment हुआ फिर अवदेश सिंग प्रताप उनिवर्सिटी है 68 में establishment हुआ और विंद प्रदेश के पहले जो मुख्यमंत्री हुआ करते थे आपके 1948 में तो उनके नाम से इसका establishment 1957 के अंदर हुआ 16 साल बंद प्रवाइड करेगा ये ग्वालियर संभाग में डिये विवे जो है इंदर संभाग में दुरगावती जो है वह जबलपूर और सागर संभाग में ऐसे इनके एरियास बटे हुए उसके बाद पंडित शंबुनात दयाल उनिवर्सिटी है शैडोल में 2018 में तो इस प्रकार स का जो आदान प्रदान है वहां पर करें यहां पर बीए बीकॉम और बेसिक कोर्सेस वहां पर आपके कंड़र्ट किये जाते हैं ठीक है तो यह लिस्ट आपस एक बार देख लीजेगा आप इसको चाहे तो इसका स्क्रीन शॉट भी आप ले सकते हैं ताकि आपको दिक्कत लिंक आपको डिसक्रिप्शन में इसका चैननल पर बताते हैं हिंधि विश्विवध्याल है अब यह जो विश्विवध्याल है आपके 2011 में establishment किया गया और इसका main जो purpose था प्रदेश में जो हिंदी का promotion करना या हिंदी का प्रचार प्रसार है हिंदी का प्रचार प्रसार करना उसके लिए इसके स्थापना वहाँ पर की गई भपाल के अंदर पंडित वाचपई के अटल विहारी वाचपई जी के नाम से और वो भारत के पहाल मंत्री भी रहे और काफे जाने माने हिंदी के आपके कवी भी रहे हैं ठीक है अब इनके नाम से युनिवर्सिटी स्टैबलिश किया गया हिंदी लेंग्वेज के प्रमोशन के लिए उसके प्रमोशन के लिए उसमें लिट्रेचर और कई सारे जो हिंदी के कवी हैं उनके उबर रिसर्च वर्ग वगरा करने में काफी फेमस उनिवर्सिटी हुई 2011 में स्थापना हुई दूसरा जो इन्स्टिउशन है अब यह जो भी उनिवर्सिटी हैं यह ऐसी उनिवर्सिटी ज पटिकूरर थी शेत्र के अंधर महाँपे आपको काम करती है मैंने पहले बता दिया फॉर्मल युनिवर्सिटी कौन सी है अब हम कही सारे ऐसी इनिवर्सिटी देखेंगे जो संगीत के कॉलेज को मानिता देथी है संस्कति के और निटी यह एक्रिकल्चर को देथी तो ऐस लाल चतुरवेदी National University of Journalism and Mass Communication है यह सिर्फ पत्रकारी था कि जो कॉलेज होंगे जो बैशलर इन आपका मास जनरलिजम में करते हैं तो उन कॉलेजिस को मानेता प्रदान करेगी इनको DAVV या APS से मानेता महाँ पर लेने की जर्वत महाँ पर आपको नहीं है खेर यह जो यह University है माकनला चतुरवेदी जो मद्धिविदेश के जाने मने कवी थे उनके नाम से विश्विद्याल है इस्टैबलिश किया गया और यह देश का पहला ऐसे University था जो मास कम्मिनिकेशन या आपके जो पत्रकारीता की जो एजुकेशन है उस एजुकेशन को यहाँ पर आपको प्रमोट करता है अब यह जो इंस्टिटूशन है उसके लिए लग से कानून बना 1992 में 1992 में 1992 में कानू आपको आता है यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो जन्रलिसम है उससे सम्मध कॉलेज को मानने था पूरे भारत मद्यमिदेश के अंदर महाँ पर आपको दी जाते हैं जित्ती भी Universities है वह राज्य सरकार के किसी कानून के द्वारा शिक्षा उसके द्वारा किसी Act के द्वारा वहाँ पर establish के गई और आपको पता हिए कि Education जो है वो एक concurrent subject है समवर्ति सूची का विशा है जहाँ पर राज और केंद्र दोनों उसके उपर कानून बना सकते हैं दोनों उसके उपर Rules Regulation महाँ पर create कर सकते हैं उसके बाद अगला जो इनिवसिटी है it's called the RGPB ये राजी 1958 में establishment हो जोका था और उस समय भी भी आपके जो Technical Education है Engineering के शिक्षा है वो महाँ पर आपको provide करता था लेकिन 1998 में उसको State University बनाया गया राज University बनाया गया और राज उनिवसिटी के अंतरगर इसने जो Technical Education है चाहे वो BE है MBA है या MCA है BCA है या B Pharma, D Pharma, M Pharma जित्ते भी फिल्ड टेक्निकल विल्ड उनके अंदर डिग्री प्रदान करता है तो जित्ते भी इंजरिंग के जो स्टूडेंट है उनके लिए एक तरीके से एक University बन गई इसके पहले जो इंडिविजिवल जो Colleges in Universities थी जैसे पहले for example कि मेरे चाचा ने जब इंजरिंग किया था तो उनके प तो डिए वी विक्रम जहां से भी इंजरिंग करते थे उसका डिग्री मिलता था इंठिया नवे के बाद क्या हुआ कि आपको सिर्फ RGPB की डिग्री मिलेगी और यह जित्ते भी Colleges है वो AICTE All India Council of Technical Education उससे यहां पर आपके मन्निता प्राप्ते यहां पर आपको होते थे तो RGPB जो है वो एक तरीके से उसका खुद का एक College भी है और उसके लावा यह Education भी यहां पर Engineering, Technology, Pharmacy, Management, Architecture, Design and Applied Science के अंतर यहां पर शिक्षा प्रदान यहां पर करता है यह बात हुई आपके RGPB की और यह भी आपका जो NEC है उसके अंतरकत A Grade का University यहां पर Establishment है अगला College है लक्षमी नाराइन National Institute of Physical Education आपके राणी लक्षमी भाई आपका जो Physical Education होती है या आपके जो शारीरिक शिक्षा होती उसके संबंदिते कहां पर आपका संस्तान है तो यह जो Institute है वैसे तो यह नॉर्मल आपका 1957 में इसका Establishment किया गया और 1957 इसलिए सेलेट किया गया क्य और उसमें राणी जो आपकी लक्षमी भाई थी उनको एक तरीके से समान देने के लिए यह एजुगेशन यहाँ पर Institute महाँ पर आपको Establish किया गया ठीक है अब यह जो College है इसको फिर बाद में 1973 के अंदर इसको National Importance का राश्टी महतों का संस्थान यहाँ पर घोशित किया गया तो दो तरह की Universities होती है एक State की होती है राजी की होती हो एक दूसरा जो होता है वो Central की University होती है तो इसको Central का University Declare कर दिया गया इसको नेक के अंदर ए प्लस प्लस का जो Certification है ए प्लस प्लस के रेटिंग यहाँ पर मिली है तो यहाँ पर बेसिकली जो फिजिकल एड़िकेशन है शारिरिक शिक्षा है उसका Training या उसका जो डिग्री है वो उसका डिग्री यहाँ पर आपको दिया जाता तो इसके शेतर में जो Colleges है उन Colleges को Affiliation और De-Affiliation उनको मानेता देना मानेता अपस लेना उनके यह पूरा काम इसके द्वारा किया जाता यह कहां पर है यह आपके ग्वालियर में located है और उसके बाद इसको 2008 के अंदर इसका establishment जो है मैदवेजे सरकार ने कानून के द्वारा इसका establishment किया अब जो मान सिंग जो थे जो आपके ग्वालियर के राजा हुआ करते थे तो उन्ह के नाम से यह institution अभी यहाँ पर होना है मान सिंग तो मार के नाम से establish किया अभी की समय पर यहाँ पर आपके 112 जो colleges है यहाँ पर music, dance, France, आपके fine art और drama, theater इन सब के अंदर जो डिग्रिया है वो डिग्रिया यहाँ पर इसके अंदर provide की जाती है अगला जो institute है अटल बिहारी व यह establishment किया गया 1997 में ग्वालियर के अंदर और यह जो institution है वो ministry of human resource and development यह मान रहा हो संसादन विकार समत्रालाय है यह अभी के साथ से आप बोलोगे तो education जो department, ministry of education है उसके अंतरगत इसकी यहाँ पर आपकी इस्थापना की गई इसका जो मकसद है वो information technology और आपका जो management है उन जो software companies हो अगरा है वहाँ पर किस प्रकार की management की जरौत बढ़ती है तो वो सब degree है इसके अंदर आपको प्रोवाइड की जाती है पर Indian Institute of Tourism and Travel Management तो यह जो संस्थान है यह पूरे भारत में बोनेश्वर, नॉइडा, नलोर और गोवा तो यह चार जगे पर आपका institute वहाँ प establishment किया गया है और यह basically जो tourism है वो tourism के शेत्र में degree प्रदान करता है या जो tourism के शेत्र में जो भी विकास है जो भी चीज़ें है तो नईनी चीज़ें वहाँ पर लोगों को सिखाता है और degrees वगरा जो है उससे संबंदित यहाँ पर प्रोवाइड करता है और यह अब इसी वा इंदर डिगरी यहाँ पर प्रदान करता है अगला जो इंस्टिटूट है इस कॉल्द रिटी रुस्तम जी इंस्टिटूट ऑफ टेक्निलोजी अब यह जो इंस्टिटूट है यह वालियर के पास में जगे है टेकनकूर वहाँ पर लोकेड है टेकनपूर एक चावनी है आ जो भी पूरा BASF है उसके स्टैबलिश्मेंट में एक बड़ा रोल अदा किया और उसके बाद BASF की चावनी वहाँ पर बनाए गई इंदर में भी चावनी वहाँ पर है तो उनके जो टेकनिकल एजुकेशन है जो कैड़ेट्स होते हैं आपके BASF के या कई सारे जवान व इन सबके जो कैड़ेट्स हैं या उनकी फैमिली मेंबर्स हैं उनको डिगरी RGIT के अंदर यहाँ पर आपको प्रोवाइट की जाती है तो यह एक इंस्टिट्यूट है जो सिफ BASF जो परसनल्स है या जो आपके पैरा मिलिटरी परसनल्स है उनको टेकनिकल एजुकेशन य इंडिया है उसके अंदर रगत यहाँ पर स्टैबलिश्मेंट किया गया अब 2014 में स्टैबलिश्मेंट हुआ 8 अगस 2014 को और स्पैसिपिक अभी यहाँ पर हमको जाए तो इसका काम होता है जो भी एनिमल से डिजीज हैं चानवरा सम्मधित जो भी बिमारियां है उन बिमार पर आपका अब यह लोकेटिट है और इसने दो तीन चीजे की है उसके बाद अभी जो कोरोना है तो कोरोना कर टिकी के लिए भी हाँ पर लगातार काम कर रहा है इंस्टिटूट के साथ में तो दितर वान अफ फाइनेस इंस्टिटूट जो टीका करन के अंदर है वैक्सिनेशन मनाने के लिए काफी फेमस है और उसके लाबा बाकी जो एनिमल हेल्थ के उपर रिसर्च है वो रिसर्च यहां पर करता है अगला जो इंस्टिटूट है डॉ जबलपूर का भी कॉलेज हम देखेंगे तो यह युनिवर्सिटी इस्टैबलेश की पहली उनिवर्सिटी वहाँ पर आपको माना जाता है कि पहला उनिवर्सिटी के अंदर स्टैबलेश हुआ ठीक है उसके बाद फरवरी 1983 के अंदर इसका नाम लब जो पहले तो नॉनॉ सरकार ने इसको नाशनल उनिवर्सिटी राष्टी जो विश्विद्याले है वो घोशित कर दिया गया तो राज जी उनिवर्सिटी रहा नहीं इसलिए पीसी में एक बार क्योशन भी आया था तो बच्चों ने बड़ा क्लेम किया था कि यह पहला नहीं है अब नाशनल हो जुका है अब नाशनल हो गया नहुआ लेकिन था तो मध्य विलेश का पहला ही तो यह मध्य विलेश की सबसे ओल्डेस या सबसे पुरानी उनिवर्सिटी जिसको 1997 में इसको राष्टी महत्व का या फिर आपका जो नाशनल उनिवर्सिटी इस्टैबलिश की गई कोई भी उनिवर्सिटी को नाशनल उनिवर्सिटी आपने डिकलेर कर दिया आफ्टर वो जो यूनिवर्सिटी है वो केंद सरकार के उसके अदिन या उनके जो रूस रेगुलेशन से उसके हिसाब से यहाँ पर आपको चलेगी अगली उनिवर्सिटी है इस नेम इस इंद्रा कर दिये tribal research को लेकिए क्योंकि इस पूरे area में कई से tribal populations रहती हैं और इस area में कोई बड़ा university था भी नहीं तो किंद सरकार ने इसका establishment किया 2007 में उसके लिए इंद्रा गांधी National Tribal University Act 2007 आपके संसत के दौरा पास किया गया 2007 में और 2007 में ही इसके स्थापना यहां पर आपको की गई तो tribal community है यह पिर आपके जो भी जो भी जन जाती हैं उनके उपर research किया जाता है उनसे सम्मादित जो भी scholars वगरा हैं वो यहां पर study करते हैं तो 2007 में अमरकंटक के अंदर है फिर Indian Institute of Information Technology Design and Management इसको बोला जाता है यह भी एक बहुती प्रीमेर इस्टिट्यूट है इसका विसे नाम पंटित द्वारका प्रशाद मिश्र के नाम से इसका नाम महाँ पर रखा गया क्या हमारे परंपरा है कि हमारे जो भी politicians हैं या हमारे जो भी freedom fighters हैं उनके नाम से रखा जाता है तो मद्विश्ट के जाने माने freedom fighter थे द्वारका प्रशाद मिश्र उसके नाम से इसका establishment वहाँ पर आपको किया गया and it is located in the जबलपूर के अंदर और यह बेसिकली आपके जो information technology और उसे इसे जो design और management जो manufacturing है आपके IT इंडस्ट्री से लेकर जो भी designing वगरा है जो भी चीज़े है उसके ओपर यहाँ पर काम करता है ठीक है जबलपूर के अंदर है और यह राश्टी महत्व का संस्थान जो है उसको एसे institute होते है जो राश्टी महत्व के संस्थान होते है तो वह ऐसे संस्थान होते है जो national development में राश्टी जो विकास है उसमें बहुती महत्वफूर्ट रोल वहाँ पर अधा करते है तो इसको याद रखिएगा ट्रिपल आईटी 2005 में इसका establishment आपका होता है अगला institute है जव मुद्यदेश में agriculture university या क्रशी विश्युद्याले होना चीए तो उनकी अनुशंशा पर इन संस्थाना का establishment है वह establishment यहाँ पर आपका किया गया ओके तो 1964 में यह मद्यविदेश का पहला क्रशी विश्युद्याले था उसके बाद second क्रशी विश्युद्याले फिर से आपका जबलपूर के अंदर और दूसरी जो है आपके ग्वालियर के अंदर यहाँ पर आपको establishment की गई इसका जो year शायद मैं miss कर गया and I think it's 1997 जो भी होगा मैं नीचे comment section के अंदर या वीडियो में ही आपको बाद मैं यहाँ पर एक strip के अंदर दिख जाएगा कि इसकी स्थापना क गभी थोड़ा था मैं उसको miss कर गया हूं ठीक है तो यह मद्यबिरेश की second agriculture university यहाँ पर इस्थापिर की गई तो दो agriculture university है मद्यबिरेश में establish की गई उसके बाद मद्यबिरेश में जो medical sciences है medical sciences मतलब आपके जो जो आयुरविज्यान है या medical field है उसके अंदर एक combined university बनाई ग जबलपूर ऐसे अलग-अलग universities की degree वहाँ पर आपको मिलेगी लेकिन सरकार ने क्या करा कि जितने भी medical field है मद्यबिरेश के अंदर चाहे वह आयूरविज्यान हो या वह आयूश का हो तो 2011 में एक अलग से state university बनाई गई राज्य विश्य विध्यालय बनाए गया जो महात्म मानेता यहाँ पर आपको दी जाती मतलब ऐलोपेथिक और ऐलोपेथिक के अलावा जो है नर्सिंग या आपके जितने भी आपके आयूश वगरा है सबके अंदर जो degree दी जाएगी इसी के दवारा degree यहाँ पर आपको प्रदान की जाएगी तो यह एक ऐसा institute है जो आपको medical science के अंदर जो है वो डिग्री प्रदान करता है पहले यह डिग्री जह है वह आपके formal education institute जह है उनके द्वारा दी जाती थी विफॉर दर 2011 ओके यहां तक आपको clear हो गया होगा पसीना बड़ा आ रहा है चलो ओके तो दिस इस वान अप दो फाइनस इनिवसेटी जो medical education के लिए है उसके बाद नाना जी देश्मुक वेटरनेटी साइंस इनिवसेटी नाना जी देश्मुक आपके जो वेटरनेटी है यह पशु चिक विश्विध्याले है तो पशु चिकिस्दा के जिते भी colleges थे उन colleges की शिक्षा को प्रदान करने के लिए उनकी education को प्रदान उनकी colleges को माहनेता देने के लिए नाना जी देश्मुक के नाम से भारत तुरतना नाना जी देश्मुक के नाम से एक university established की गई जो मद्विरेश प कानून में मद्विरेश सरकार के द्वारा पास किया गया अब यह वेटेनिटी साइन्स या फिश्री मैनेजमेंट वगरा इनके दर जो भी expert डिग्रीज हैं यहां पर आपको प्रदान करेगा और उसके बाद इसके जो colleges हैं तो तीन इसके colleges हैं एक जबलपूर में हैं एक मह प्रदान करता है ठीक है कि तीनों नाम याद रखेगा यह तो हुई कुछ इनिवर्सिटी उसके लावा Robertson College है जबलपूर में one of the finest college जिसको भी महा कोशल आर्ट and Commerce College या आपके Government Model Science College के नाम से जाना जाता है तब दो पार्ट में डिवाइड हो गया है Government Model Science College और महा कोशल Arts and Commerce College लेकिन इसका जो हिस्ट्री है वो फहुत पुराना है कि उसमय पे आपके जबलपूर के जो कमिशनर हुआ करते थे रॉबर्सन उनके नाम से इसका establishment 1836 में इसके जो स्थापना है वो सागर के अंदर महाँ पे Government School के रूप में हाँ पे की गई फिर बा सागर से जो है वो 1860 में इसको 1873 में इसको जबलपूर है जबलपूर में लाया गया और आजादी के बाद जो है इसका नाम चेंज करके फिर आपका महा कोशल इनिवर्सिटी के नाम से इसका नाम कर दिया गया तो समय कि आपका जो Benjamin Robertson थे उनके नाम से इसके स्थापना महा महां पर यह गही थी तो यह मद्यविलेश के सबसे पुराने कॉलेजिस के अंदर से एक है फिर जबलपूर इंजिनिंग कॉलेज है जेए सी क्योंकि मैं आपको बोला था कि पूरा जो एरिया है जबलपूर सागर और चिंदवाडा वगरा जिता भी पूरा एरिया अंग्र एंजिःनिंग कॉलेज है मद् 걸 फ 측 subscribers का और यह जो इंस्टिटूेट है वह समय पे पहला एसा इन्सटिटूट है जो इलेक्ट्रॉनिक्स ऐूरा प्रतान करता था यहां पर प्रतान संस्थान महू तो ये डॉक्टर अम्बेटकर का जन्म आपको बताईए कि महू के अंदर उनका जन्म हुआ और उनके जन्म के बाद उनके बर्थ के बाद वहाँ पर अभी उसका नाम भी बाद में भी डॉक्टर अम्बेटकर नगर वहाँ पर कर दिया गया और उनके नाम से social science, क्योंकि social science या फिर आपके जो depressed class है, उनके लिए एक बड़े आंदोलन उनोंने किये, इसके लिए उनके नाम से university वहाँ पर 2016 में establishment किया गया, जो सिर्फ और सिर्फ आपके social science है, या सामाजिक ज्विग्यान है, उसके उपर बड़े research वहाँ पर आपको किय जाते हैं, ठीक है, उसके बाद एक और institute है, it's called the Holker College इंदोर, तो ये विदेश के सबसे premier colleges के अंदर से आपको एक है, उनके संसानों में यह से, तो ये आपके उस समय के जिराजा हुआ करते थे, तो उनको जिराव पवार है, उनकी याद में उनका जो बेटे थे, शिवाज पादी राव होलकर है, एक बार England गए, वहाँ पर हमने School of Economics और Cambridge और कई सरी निवसिडी इस वहाँ पर आपको उनको ने वहाँ पर देखी, और उसके बाद उनको लगा कि ऐसे institute जो है, वो हमारे यहाँ पर भी होना चाहिए, उन्दौर में होना चाहिए, तो उन्होंने फिर महाँ से आने के बाद अपने अधिकारियों को बोला, क्योंकि कई सारे अंग्रेज अधिकारी यहाँ पर रहते थे, तो उन्होंने बोला कि मद्दौर के जो बच्चे हैं, उनके education को promote करना है, और उसके लिए हमको जो Oxford University यार Cambridge के level के जो colleges हैं, वो colleges हमको चाहिए, तो उसके अधिकारी हैं, उनको फिर England भेजा, और 1894 में इसका establishment हुआ, इसी चमले जो थे, उसके पहले आपके principle हुआ करते थे, और इनका भी search जो है, वो दो साल में search करके बाद, अभी अंग्रेज अधिकारी जो है, इसी चमले को ले किया है, और उन्होंने पूरा college का establishment किया, अभी अभी जो starting में जो image आपको दिखा था, जो आपके thumbnail के अदर आपने देखा था, वो actually उसी का image वहाँ पे था, तो उस समय पे building में बनी थी, बाद में और अभी डवलपमेंट इसके अंदर हुए, तो ये अभी भी पूरे मदबरेश में सबसे finest college में से एक जनली वो science का degree देत से ये related था, उससे संबद्ध था, उससे affiliation था, फिर बाद में इलहाबाद University से संबद्ध हुआ, और उसके बाद 1988 में UGC ने, University Grant Commission ने, इसको एक autonomous institute, एक स्वायत तसंस्तान यहाँ पर आपको गोशित कर दिया, तो एक स्वायत तसंस्तान के रूप में यहाँ पे काम करता है अब मैं बात करते है, medical colleges की, एक सबसे important medical college है, it's called the MGM Medical College, महत्मा गांधी Memorial Medical College, तो ये as you know की indoor के अंदर located है, अब indoor के अंदर आपको दो चीज़े है, कि मधिबरेश का पहला medical college कौन सा है, पहला आपका medical university कौन सा है, तो उसमें दो चीज़े आती है, एक ये जो university है, कुछ ये basically यहाँ पर King Edward Medical School हुआ करता था, और ये जो nursing के institute है, nursing training वगरा है, वो nursing की training है, या doctors की initial training है, उसके लिए जो England में training लेते थे, उसका इंडिया में आने के बाद, जो भी वहाँ से MBBS करके आया है, या degree लेके आया है, उन लोगों को यहाँ पर special training दी जाती थी, इंडिया के school और एक medical training institute था, उसको उनोंने फिर develop करके, आपके MGM Medical College के रोप में, 1948 में, उस समय के जो राजा हुआ करते था, ये श्वंद्राव होलकर second, उनोंने इसको develop किया, क्योंकि इसका जो establishment है, वो almost almost आपके जब, जो मध्यभारत नहीं बना था, तो मध्यभारत बनने के कुछ सम उनोंने उस समय पे इसके जो स्थापना है, महाँ पर करवाई, फिर मध्यभारत बनने के बाद, इसको proper तरीके से महात्मा गांदी की तब तक death भी हो चुकी थी, तो उनके नाम से फिर इसका नाम जो है, महाँ पर आपको change किया गया, ठीक है, और ये इसके पास में एक hospital है, the hospital is called the MY hospital, महाराजा आपके यश्वन्तिराव हुलकर hospital है, MY hospital के नाम से जाना जाता है, तो जब ये बना था 1955 में, उस समय पे एशिया के सबसे बड़े medical college, medical hospital है, उसमें से एक हुआ करता था, ठीक है, खेर उसके बाद तो कही सारे बहुत बड़े-बड़े colleges, आपके medical hospitals बन ग के अंदर ही बने हुए है, या इंडिया में भी आपके बने हुए है, अगला institute है, रफी एहमत के दवाई, college of agriculture, ये 1952 के अंदर इसका establishment किया गया, और ये सिर्फ एक medical college है, तो ये एक प्रीमेर medical, sorry, medical नहीं, sorry, agriculture college है, तो ये देश के सबसे प्रीमेर agriculture colleges के अंदर एक है, तो 1952 में इसका establishment किया, और भारत के पहले जो food and agriculture minister थे, उनके नाम से इसकी स्थापना महाँ पर आपको की गई, तो agriculture institute की रुप में काम करता है, अगला जो university है, it's called the Sanchi University of Buddhist and Indic Study, तीक है, अब ये जो university है, Sanchi University उसको बोला जाता है, जैसे नालन्दा university है, वैसी Buddhist की study के लिए, ये बुद्ध सर्मी की शिक्षा के लिए, उसका establishment जो है, उसकी स्थापना 2012 में अभी जो establishment किया गया, और especially मेत्रिपाना सिरे सेना, और कई सारे जो foreign guests है, वहाँ पर आये थे, इसका main purpose है, कि जो बुद्धिक study है, या बुद्ध से related जो study है, वो study भारत के अंदर है, आपर आपक research करना, क्योंकि बुद्ध की उपर research करने के लिए, तो कई सारे लोग, आपके फायान और कई सारे लोग, इस सिंग वगरा भारत के अंदर आये थे, सिर्फ बुद्ध की उपर study है, उस study को करने के लिए, इसका establishment यहाँ पर किया गया है, तो बुद्ध से related जो contemporary philosophy है, उसके ब पर study करने के लिए, इसका establishment यहाँ पर किया गया है, ठीक, उसको आप बाद में, PDF में पढ़ लेना, किता important नहीं है, मेंस के साब से important, मेरा point डाल दिये, उसके बाद medical college, इसको गजरा राजे medical college है, आपको से यह रियाद रखना है, कि 2012 में establishment हुआ, और राइसे इन के अंदर, स PRMC, गजरा राजे medical college के नाम से इसको जाना जाता है, तो यह जो institute था, 1946 में, British officers के द्वारा, इसके स्थापना हुआ पर की गई, और main इसका जो purpose था, कि जो education है में, उस area में, ग्वालियर स्टेट के अंदर, medical education और medical college है, उसके स्थापना किया जाए, तो उसको लेके, 21 November 1945 को, Lord Wevel, जो समय पर भारत के governor general हुआ करते थे, वो भारत आये थे, और आपके गवालियर आये थे, फिर गवालियर में आके उन्होंने इसके स्थापना की थी, and it became the 17th medical college of India, भारत का उस समय का सत्रवा medical college वहाँ पर आपका बना था, ठीक है, 1946 में फिर जीवाजी राव सिंदिया जो थे, वो जो राजप्रमुगबाद में बने और गवालियर के राजा थे, उन्होंने इसका स्थापना जो है, उसका establishment वहाँ पर उस समय आपका किया था, ठीक है, तो ये एक finest institute है, जो medical college के लिए establish हुआ, और अभी भी घजरा राजे जो है, एक प्रीमेर institute है, उसके लाब जो जो ती राजप्र जो सिंधिया है, उनके दादा जी हुआ करते थे, उनके ग्रेंट फादर हुआ करते है, माधवराव सिंधिया जो थे, उनके फादर थे, तो उनको ये माधवराव सिंधिया फर्स्ट है, तो उनने वालियर के अंदर इसका establishment किया, 1897 में, and this institute is known as, earlier known as, सरदार स्कूल, अब सरदार स्कूल इसलिए कि वहाँ पर जितने भी अंग्रे जादिकारी थे, बड़े बड़े राजा रजवारे थे, बड़ी फैमिलीस के जो लोग बच्चे थे, वो बच्चे वहाँ पर आपको पढ़ने आते हैं, इसके अल्यूमिनी के अंदर आपके कश्यब, आपके जो सलमान खान, अरबास खान और एक कुन शोयब खान है, शोयब खान नाम है उसका, तीनों भाई वो हैं, और भी कई सारे बड़े बड़े जो गन्यमानी लोग हैं, वो इस स्कूल के अंदर यहाँ पर आपको पढ़ते हैं, तो 1933 के अंदर इसका नाम चें इसके अंदर एक हैं, तो वो ऐसे लोग इसके अंदर नहापर आपको पढ़ए हैं, तेके, अगला जो स्कूल है, इस डली कोलेज, अब डली कोलेज इस säनदिया ज्था वैसे ही, इनदोर के अंदर जो इस इस पूरे एरिया की जितने भी राजकूमार वगle आते हैं, जित का establishment महाँ पर किया and 1876 में इसका नाम चेंज करके East Rajkumar College जो है वो नाम चेंज कर दिया गया तीक है उसके बाद जब Henry Delhi की death हुई तो उसके बाद इसका नाम चेंज करके Delhi College महाँ पर आपको कर दिया गया और अभी भी ये एक बहुत इंस्टिटूट है इंदोर के अंदर जहां पर बहुती एक रोयल फैमिली के या बड़ी फैमिली के बच्चे महाँ पर पढ़ते हैं खेर आजकल तो राइट टू एजिगेशन का जमाना है तो 25 परटन गरीब लोग भी महाँ पर पढ़ेंगे और अभी भी एक बहुती फेमस इंस्टिटूट के रुप में इसके स्थापना की गई है उसके अगला जो स्कूल है इसकोल दा हायर सेकेंटरी स्कूल सिहोर तो यह जो था यह भी 1835 में जो लॉर्ड लिंकिंसन थे जो इस एरिया के अंग्रेज अधिकारी थे जो भुपाल जो स्टेट था तो भुपाल स्टेट के अंदर एक रेसिडेंट हुआ करते थे उन्हें से स्कूल का स्टैबलिश्मेंट किया और भारत के सबसे पुराने स्कूल में से एक था 1835 में से का स्टैबलिश्मेंट हुआ तो वर्नाकुलल मतलब होता है कि देशी भाशा के लिए तो उस समय पे भारत में चार वर्ना कुलर स्कूल ओपन किये गए थे जिसमें से एक अजमेर में था, एक सीहौर में था और दूसरे दो कई और थे ऐसे करके चार वर्ना कुलर या देशी भाषा के बहले हिंदी या उर्दू है उसको पढ़ाने के लिए इनके स्थापना की ग है यह सभी लोग वहां से आपके उस स्कूल से हुह पर पढ़ा हैं और बाद में फिर जब यह स्कूल बाद में बन्हों गया तो व्यवपार की जो निजामत थी उस समय बाद फिर से स्कूल विस्तिवा पर feeling ती बंद करके या किसी दूसरे स्कूल के अंदर इसको यहाँ पर आपका मर्ज कर दिया गया तो यह तो हुए सब गवर्मेंट और दूसरे इस प्रकार के इंस्टिटूट अब कुछ प्राइवेट उनिविश्विध्याल है उनको इस्पेशल मानियता दी गई क्योंकि उनके अदर जित्ते भी निजी विश्विध्याल है उनकी जो भी गाइडलाइन वगरा है उनकी जो मानिता वगरा सम्मद्य जो चीजे हैं वो सब चीजे उसके अदर नहां पर आपको की गई है तो सबसे पहले जो एक जेपी करके इंस्टिटूट था जेपी इन दौर में है अब तो तक्रीबं तक्रीबं 35 से 40 अलग अलग जो प्राइवेट उनिविशिटी हैं वो मद्य बिरेश के अंदर यहां पर आपको इस्टैबलिश्मेंट है खेर इसकी पूरी लेस्ट मुझे मिलनी पाई अगर मिलती तो मैं डाल देता यह एक मैप के अंद 1982 में 1982 में इसका इस्टैबलिश्मेंट किया गया और इसका जो में रीजन था वो फॉरिस्ट के उपर रिसर्च करने के लिए किया गया क्योंकि यह जो पूरा ट्रॉपिकल एरिया है आपके भोपाल और उसके आसपास का एरिया तो यहां पर इस्पेशली जो एग्रिकल्च जो जलवाई मंत्राले है उसके अंदर अगर यहां पर आता है वो स्विडिश जो इंडरनाशनल अकैडमी है उसकी मदद से इसका इस्टैबलिश्मेंट 1982 में यहां पर आपको किया गया तो यह जो फॉरेस्ट के अंदर जो इजुकेशन है उसको यहां पर प्रोवाइड कर वो यहाँ पर establishment उसका किया गया था ठीक है और पूरा जो design है तो आपके मांडू का जो पूरे structure से आपके हैं buildings वगरा है उनसे उसको पूरा inspire होके बनाएगा प्रगते मूलम प्रकरती यह उसका रिगवेट से उसका जो एक tagline है वो tagline यहाँ पर लिया गया है अगला institute है it's IAM Indoor 1996 में 1996 में इसका establishment किया गया और यह देश का छटा IAM था तो शुरुवाती सालों के अंदर जो IAM जब establish हुए तो शुरुवाती सालों में मतविरेश के अंदर Indoor के अंदर इसका establishment किया गया और यह ऐसा UECD सा फिर बाद में उसने दुबई और UAE वगरा जो है वहाँ पर भी अपने colleges वहाँ पर establish किये तो full time residential college वहाँ पर देता उसका IIT Indoor है Indian Institute of Technology Indoor तो 2009 में इसका establishment हुआ तो it's a simple IIT college, simple नहीं IIT is IIT बट 2009 के अंदर establishment किया गया एक समय पर Indoor जो है वह भारत का इकलौता ऐसा शहर था जहां पर IIT और IAM डोनल स्टैबलिश है बाद भी राइपूर और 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 बी कई सारे जगों पर वह establishment हुआ तो यह college जो था यह भी एक one of the premier institute है मदबरेश का जो engineering का college है पहले इसको MSET के नाम से जाना जाता था MSET is called the Molana Ajat College of Technology तो यह जो institute था यह एक तरीके से एक समय पर सबसे एक important college हुआ करता था फिर बाद में इसको NIT बनाया गया NIT is called the National Institute of Technology तो हर राज्य के अंदर एक NIT होता है तो उस तरीके से मदबरेश के अंदर इसको Manit Bhopal बनाया गया and this institute is the first choice of कोई भी engineering का student है जिसको IIT नहीं मिलता है तो फिर NIT में आना चाहता है तो NIT Act के द्वारा इसका establishment किया गया फिर 1960 में जो MSET है establishment महाँ पर आपको किया गया था फिर बाद में इसको NIT यहाँ पर आपको बनाया गया फिर NIFT भोपाल है National Institute of Fashion Technology भोपाल तो यह fashion technology के लिए या फिर आपके जो जो भी fashion विद्या है जो भी आप बोलोगे fashion तकनीक वगरा है उसके लिए establishment किया 2008 के अंदर और यह MP जो भोज उनिवरसिटी है तो उसके campus के अंदर महाँ पर function करता है तो यह basically आपका जो कपड़ा मंत्राला है Ministry of Textile है उसके अंतर गत NIFT भोपाल 2008 के अंदर इसकी स्थापना वहाँ पर आपको की गए उसके National Institute of Technical Teacher Training and Research भोपाल के अंदर है तो यह basically जो technical teacher training है तकनीकी शिक्षा जो तकनीकी जो teachers होते है या आपके engineering college या उनकी teachers होते है उनकी training के लिए इसका establishment यहाँ पर उसका किया गया ठीक है तो यह teacher training के लिए है अब इसका year मुझे नहीं मिला अगर आपको पता हो तो please comment section में मुझे इसका year बता देना क्योंकि इसके website पे इसका year नहीं है और net पे कहीं बर इसका year नहीं है उसके बाद अगला जो है it's called the school of planning and architecture भोपाल यूजना एवं बास्तुकला सनस्तान त उसके लिए develop किया गया कि शहरों में किस प्रकार की plannings होना चीए किस प्रकार के जो institute है वो शहरों में आपके establishment हो सकते हैं उसके अंदर कि सी व्रेज हैं या बाकी जित्ती भी चीज़े हैं तो कैसे स्थापित हो सकती है तो उसके इसाप से 2008 में इसका establishment किया गया and this is for the urban planning शह से जो आपके planning के सबसे important colleges के अंदर से यहाँ पर आपको एक है उसके बाद अगला institute है it's called the श्रीक गोविंद सेकसरिया Institute of Technology and Science it's called the GSITS तो 1952 के अंदर इंदोर में इसकी स्थापना की गई और यह जो संस्थान था यह उस समय पे अभी भी मतलब आप देखोगे तो इंजिरि से लेवल पे जो स्टूडेंट है वो आईटी से इसको जो इसको सेलेट करते हैं 52 में से establishment हुआ गोविंद सेकसरिया के नाम से और 1989 में ही इसको जो ऑटनमस संस्थान है एक स्वायत संस्थान का दर्जा वहाँ पर आपको दे दिया गया तो इंदोर में है उसके बाद जेव पिर जो कॉलेज है आपका कैलकटा में कैलकटा का सबसे फेमस कॉलेज है उसकी ब्रांच यहां पर स्टैबलिश हुई है तो एक प्राइवेट कॉलेज के रूप में है बट इस इंपॉर्टेंट ठीक है उसके 19 अगला जो कॉलेज है भोपाल स्कूल सोशल साइंस जिसको ब प्रवाइड करना तो सोशल साइंस के अंदर बीए बीकॉम वगरा का जो डिग्री है अब तो और भी कई सारी डिग्री यह प्रदान करते हैं लेकिन इनिशली सिफ सोशल साइंस के डिग्री यह लोग प्रदान किया करते थे उसके बाद एक और उनिवरसिटी है मद भारत म तो इसका जो मेन उद्देश था कि प्रदेश के अंदर जो भी education है जो distance learning है जो दूरस्त सिक्षा है उस दूरस्त सिक्षा को प्रवाइड करने के लिए तो for that purpose उनना में क्या करा कि इगनू establish हुआ इंद्रा गांधी national open university उसी level पे हर रार्जे के अंदर एक open university establish की के जो दूरस्त सिक्षा है जो उसमें admission लेंगे school वगरा के अंदर admission लेंगे और फिर वो कुछ particular topic का exam दे के अपना exam वहाँ पर आपको clear कर सकते हैं तो 1986 में आपका national education जो policy आया था उसके अंतरगत फिर इसका establishment आपका किया गया और 1991 में आपको state assembly ने इसका कानून पास किया it's called the madhya bhoj open university MPBOU और ये दूरस्त सिक्षा के अंदर शिक्षा यहां पर आपको प्रदान करता है अगला जो है रविंदनाथ टेगोर university है it's not important बट मैंने उसको डाल दिया मुझे लगा थोड़ा सा important है तो यह आपका पहला मद्यबिदेश का skill based private university है जो सिर्फ skill के ओपर गाम करता है ऐसा institute जो skill training वगरा देता है अलग-अलग fields के अंदर तो this is the skill training institute जो मद्यबिदेश के अंदर है और रविंदनाथ टेगोर जो ग्रूप है 2010 में स्थापना है वो स्थापना भोपाल के अंदर यहां पर आपको की गई फिर एक list में ने दिया है सबका एक पूरा series के अंदर आ आपका economic survey आया था 18-19 का तो तो वो जो census आया था उसने कुछ schools के data है वो school के data यहां पर आपको प्रोवाइट किया थे अब यह data क्या है यह भी थोड़ा साथ देख लेते हैं not so much important बड़ ठीक है फिर आप देख सकते हैं high secondary school यह high school बगरा है total 17,000 schools हैं मद्यबिदेश के अंद तो यह higher education का data है data सरकार ने भी यहां पर आपको दिया था I think important होगा तो मैंने इसके अंदर यहां पर उसको add कर दिया ठीक है तो यह बात भी मद्यबिदेश में शिक्षा कि मद्यबिदेश में education की I hope आपको यह पूरा जो lecture है वो पसंद आया होगा थोड़ा सा बड़ा lecture हो लेकिन आप अगर आखरी तक रुके हैं इसका मतलब आपको पढ़ने की ललक है वो पढ़ने की ललक है कुछ लोग जो होते हैं वो lecture शुरू होता है दो चार चीज़े देखते हैं और फिर निकल जाते हैं कुछ लोग dislike मार किया कुछ लोग ऐसे निकल जाते हैं उसका reason होता रहे होंगे या recording देख रहे होंगे आपका तो जो भी है अब प्लीज इसको जाके like कर देना और अभी जाके plus का subscription लो क्योंकि प्राइजस जो है वो प्राइजस आपकी rise होने वाली तो इसके पहले प्राइजस राइजस हो अभी जाके जो पूरा आपका subscription है और subscription को जाकर झाल टीजस आपका प्राइजस ओला आपका तो के जाके अवार गानोंगे जाके जा बःस्ट पूराँ कर दोूरा आपकाड़ जानापका तो का आपकी जाता हून